स्वागत है। आज हम बात करेंगे क्या तानाशाह, जो नॉर्थ कोरिया के, उत्तर कोरिया के तानाशाह हैं, Kim Jong Un की मौत हो गई है, सारी चर्चा करेंगे। और शुरू करने से पहले क्विक रिमाइंडर कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। क्या Kim Jong Un जो तानाशाह है उत्तर कोरिया की, उनकी मृत्यु हो गई है? सोशल मीडिया पर इस समय काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। बीजिंग में स्थित एक सैटेलाइट चैनल ने सोशल मीडिया वीबो पर दावा किया कि हांगकांग के सैटेलाइट टेलीविज़न की वाइस डायरेक्टर सिजियान सियांगजोंग ने उच्च पदस्थ सूत्रों के हवाले से अपने अकाउंट वीबो पर लिखा कि उत्तर कोरिया के नेता का, जो कि तानाशाह है, Kim Jong Un का निधन हो गया है। सिजियान चीन विदेशी मंत्री के काफ़ी करीबी रिश्तेदार मानी जाती हैं। उनके उत्तर कोरिया इस दावे से उत्तर कोरिया समेत किसी भी देश ने की एजेंसी ने इस बात की पुष्टि नहीं की है कि तानाशाह खत्म हुए हैं। उत्तर कोरिया की सरकारी News एजेंसी के सी एन ए या किसी अन्य ने इस बारे में कुछ नहीं कहा है कि उत्तर कोरिया पूरी तरह से अपने नेता के स्वास्थ्य या उनकी स्थिति के बारे में पूरी तरह से खामोशी ओढ़े हुए है, कोई जानकारी नहीं दे रहा है। ठीक है। News एजेंसी टायर राइटर्स ने इस बारे में रिपोर्ट दी कि चीन ने Kim Jong Un की मदद के लिए मेडिकल विशेषज्ञ भेजे थे। Kim Jong Un की खराब सेहत के बारे में सबसे पहले 21 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में अमेरिकी अधिकारी के हवाले से रिपोर्ट सामने आई थी। दिल की हार्ट की सर्जरी के बाद किम जोंग की गंभीर हो गई थी हालत। ठीक है। उत्तर कोरिया के विशेषज्ञों, विशेषज्ञता रखने वाले एक दक्षिण कोरियाई इंटरनेट समाचार आउटलेट को कहा जा सकता है। इसमें रिपोर्ट आई कि किम जोंग ने इस महीने की शुरुआत में दिल की सर्जरी करवाई थी। इसके बाद उनकी हालत काफ़ी बिगड़ गई है। अटकलें किस वजह से लगी? किम की स्वास्थ्य को लेकर अटकलें हफ्ते भर से लगना शुरू हुई थी, क्योंकि 15 अप्रैल को किम जोंग किम के दिवंगत दादा और उत्तर कोरिया के संस्थापक किम इल सुंग की याद में वार्षिक तौर पर एक राष्ट्रीय स्तर पर एक कार्यक्रम आयोजन होना था, लेकिन इस में किम ने शिरकत नहीं की। उत्तर कोरिया में इस दिन पूरे देश में सार्वजनिक अवकाश रहता है। किम की गंभीर बीमारी के कयासों के बीच दक्षिण कोरिया की सरकार ने कहा कि उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग की सर्जरी के बाद, दिल की सर्जरी के बाद स्वास्थ्य उनका काफ़ी ज़्यादा नाजुक है।
अगर ऐसा हुआ कि एक्चुअली क्या कि उत्तर कोरिया की मीडिया इससे काफ़ी ज़्यादा छुपाने पर ध्यान दे रही है कि कुछ भी बाहर ना निकल पाए। अगर ऐसा होता है कि Kim Jong Un की मृत्यु हो चुकी है तो उसके बाद उनका जो राज्य है यानी कि देश है वो कौन संभालेगा? तो किम की हालत देखते हुए अटकलें लगाई जा रही हैं कि उत्तर कोरिया की कमान कौन संभालेगा। तो उनकी छोटी बहन किम यो जोंग उत्तर कोरिया की शासक बन सकती है। उनकी छोटी बहन है जो उनके साथ हमेशा दिखाई पड़ती है और काफ़ी ज़्यादा उनके साथ रहती है। ठीक है। किम जोंग अपने भाई की तरह काफ़ी ज़्यादा किम यो जोंग जो कि किम जोंग के भाई हैं, वो काफ़ी ज़्यादा अपने भाई की तरह ही आक्रामक हैं। तो उत्तर कोरिया ने लाइव फायर मिलिट्री अभ्यास किया था। इसके बाद दक्षिण कोरिया ने इसका विरोध किया था। दक्षिण कोरिया के बयान के बाद किम यो जोंग ने कहा था, डरे हुए कुत्ते भौंक रहे हैं और भी कई वजह हैं जिससे अपने बहन को तानाशाह भाई का उत्तराधिकारी समझा जा सकता है। जापान की मैगजीन ने यह दावा किया कि इस महीने की शुरुआत में Kim Jong Un एक बार चक्कर खाकर गिर पड़े थे। मैगजीन ने यह बताया कि पूरी स्थिति पर नज़र रखने वाले चीन मेडिकल एक्सपर्ट टीम ने उन्हें बताया कि स्टंट डालने की ज़रूरत थी, जो या तो देरी में डाली गई या फिर गलत तरीके से डाली गई, जिससे समस्याएँ बढ़ गई। अमेरिकी खुफिया अधिकारियों ने स्वास्थ्य की मॉनिटरिंग की, जिसमें यह बताया कि Kim Jong Un cardiovascular operation के बाद गंभीर खतरे में है। पूर्व CIA deputy division chief for North Korea Bruce Klingner ने सीएनए को बताया कि किम जोंग का स्वास्थ्य काफ़ी ख़राब है पिछले कुछ दिनों से। तो अटकलें लगाई जा सकती हैं कि क्या हुआ है। फ़िलहाल उत्तर कोरिया की मीडिया और वहाँ के जो प्रेस मीडिया है वो इस बात पर नहीं, एक तरफ से चारों तरफ से घिरी हुई है कि कोई भी खबर किम जोंग की नकारात्मक बाहर ना निकले। अगर कुछ भी हुआ है तो शांति रूप से उस प्रक्रिया को अगर अगला तानाशाह होगा तो उसकी बहन या फिर उसके भाई को बनाया जाएगा। दोस्तों, यही बताना था आपको, एक सही न्यूज़ मिली है कि Kim Jong Un के बारे में भी कोई खबर नहीं निकल के आई है कि वह मर गए हैं या फिर अभी जिंदा है। ठीक है, जैसा होगा आपको इस वीडियो न्यूज़ चैनल के माध्यम से आपको मिलेगा, प्राप्त होगा। ठीक है।